इस वीडियो को आपने प्ले किया है, इसका मतलब कि आपका फ़ोटो डिलीट हो चुका है और आप ये चीज़ जानना चाहते हैं कि delete photo को वापस कैसे लाएं, या फिर आप ये चीज़ सीखना चाहते हैं कि delete photo को वापस कैसे लाया जाता है। अगर आप इन दोनों में से किसी एक काम के लिए भी आए हो इस वीडियो को देखने, तो आज आप इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर एक नहीं पूरे पांच मेथड बताने वाला हूं, जिस मेथड का यूज करके आप अपने delete photo को वापस अपने फ़ोन गैलरी में ला सकते हो। और वो चीज़ कैसे होगा उसके लिए आप इस वीडियो को एक लाइक कर ही दीजिएगा, क्योंकि आपके लिए हम ऐसे ही कमाल की वीडियोज़ लाते रहते हैं। इस वीडियो के अंदर एक ऐसा सेटिंग आप सभी के लिए ऑन कराने वाला हूं, अगर आप उस सेटिंग को ऑन कर देते हो तो आने वाले भविष्य में इन फ्यूचर अगर आपका फ़ोन खो जाता है, या फिर आप अपने फ़ोन को चेंज करते हो, या फिर आपका फ़ोन लॉक हो गया और उस दौरान आपको अपने फ़ोन को फॉर्मेट करना पड़ा, या फिर गलती से आपका फ़ोन रीसेट हो गया, तो आप अपने डिलीट फ़ोटोज़ को वापस कैसे लाएंगे। तो ये चीज़ आपका तब पॉसिबल होगा जब आप इस सेटिंग को इनेबल करेंगे, और तभी होगा जब आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। और उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर ही चुके होंगे, क्योंकि आपका एक लाइक हमें और मोटिवेट करता है इसी तरीके से और वीडियोज बनाने के लिए। आप अपने whatsapp की मदद से delete photo को वापस ला सकते हैं। जैसा कि अभी आप मेरे फ़ोन गैलरी में देख सकते हैं, ये तीन फ़ोटो मुझे whatsapp की मदद से रिसीव हुआ है। अब मैं क्या करता हूँ, इन तीनों फ़ोटो को सेलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। ये आज के दिन ही मुझे रिसीव हुआ है, तीनों फ़ोटो को डिलीट कर देता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं मेरा ये तीनों फ़ोटो डिलीट हो चुका है। अब आपको अपना whatsapp ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको किसके माध्यम से ये तीनों फ़ोटो मिला था। तो मुझे इस चैट के माध्यम से ये तीनों फ़ोटो रिसीव हुआ था। तो अब हम क्या करेंगे, इस चैट के अंदर जाएंगे। जाने के बाद हम इन तीनों फ़ोटो को खोज लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे ये तीनों फ़ोटो के ऊपर एक डाउनलोड का ऑप्शन आ चुका है। तो अब आप इन तीनों फ़ोटो को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो फ़ोटो आपने डिलीट करा था वो आपके गैलरी में वापस आ चुका है।
तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर फाइल मैनेजर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप फोल्डर वाले ऑप्शन में आ जाइए। आने के बाद यहाँ पे आप DCIM का नाम का एक फोल्डर होगा, उस फोल्डर के अंदर आप चले आइए। आने के बाद यहाँ पे आपको एक थ्री लाइन का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन के अंदर ये ऑप्शन नहीं होगा तो नीचे एक फाइल मैनेजर का एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको दे दिया हूँ, उस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, आपको ये थ्री लाइन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद शो हिडन फाइल्स, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बैक आना है और बैक आने के बाद वापस से DCIM folder के अंदर आप चले जाइए। यहाँ पे आप थंबनेल्स के नाम से एक फोल्डर को देख पा रहे होंगे और इस फोल्डर के अंदर आप देख सकते हैं कि मेरा बावन सौ फोटो है और ये जो आपका फ़ोटो है वो आपके जितने भी फ़ोन के अंदर फ़ोटोज हैं उन सभी का थंबनेल बन के आपके इस फोल्डर के अंदर सेव हो चुका है। अगर आप इस फोल्डर के अंदर फ़ोटोज़ को चेक करेंगे तो उतना भी आपको ख़राब क्वालिटी नहीं मिलेगा। फ़ोटोज़ को रिकवर करना होगा तो सिंपली से आप इस फोल्डर को सेलेक्ट करके, सेलेक्ट करने के बाद आप इसे रीनेम पे क्लिक कीजिए और रीनेम पे क्लिक करने के बाद जो आपका डॉट दिख रहा है उस डॉट को आप हटा दीजिए और उसके बाद इस फोल्डर को सेव कर दीजिए और जो भी आपका फ़ोटोज होगा वो अब आपके गैलरी के अंदर शो होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन के अंदर ही जितने फ़ोटोज डिलीट हुए होंगे उन्हीं फ़ोटोज को आप रिकवर कर सकते हैं। अगर आप इस फ़ोटोज ऐप को इस्तेमाल नहीं करते होंगे तो आपको इस सेटिंग को छूने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस फ़ोटोज ऐप का इस्तेमाल करते होंगे और इसी फ़ोटोज ऐप के अंदर से कोई फ़ोटोज डिलीट हो चुका होगा तो आप अपने लाइब्रेरी के ऑप्शन में आ जाइए। आने के बाद यहाँ पे आपको एक बीन का ऑप्शन दिखेगा और इस बीन के ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी आप सभी के सामने मैंने इन पांचों फ़ोटोज को डिलीट करा था और इन फ़ोटोज को अगर मैं साठ दिन के अंदर रिकवर कर लेता हूँ, रिस्टोर कर लेता हूँ तो कर पाऊँगा, अदरवाइज आप इसे रिकवर नहीं कर पाएँ तो साठ दिन के बाद ये ऑटोमेटिक आपका डिलीट हो जाएगा।
तो ये फीचर आपके फ़ोन के अंदर छुपा हुआ था, शायद आपको पता होगा, नहीं पता तो आज आप जान लीजिए। तो अब आप इन फोटोज़ को सेलेक्ट कर लीजिए और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे रिस्टोर का ऑप्शन आपको नीचे देखने को मिल जाएगा। रिस्टोर पे क्लिक कीजिए और ये आपका पांचों फ़ोटो रिस्टोर हो चुका है। यहाँ पे मैं आप सभी को एक ऐसा टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे आप इधर से जाने वाले फ़ोटोज़ को रिकवर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने whatsapp का इस्तेमाल करते हैं तो अगर आप whatsapp पे कोई भी फ़ोटोज़ को भेजते हैं तो उसका एक कॉपी आपके फाइल मैनेजर के अंदर सेव हो जाता है। तो आप वहाँ से भी अपने फ़ोटोज़ को चेक कर सकते हैं। क्या पता जो फ़ोटोज़ को आप रिकवर करना चाहते हैं वो फ़ोटो आपका सेंड फोल्डर के अंदर हो, तो उसे चेक करने के लिए फाइल मैनेजर के अंदर आ जाइएगा, whatsapp के फोल्डर के अंदर आइएगा, मीडिया के फोल्डर के ऊपर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आप देख लीजिए कि आप किस माध्यम से अपने फ़ोटोज़ को सेंड करते हैं। अगर आप इमेजेस के माध्यम से सेंड करते हैं तो whatsapp इमेजेस के अंदर आकर यहाँ पे अगर आप सेंड फोल्डर के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे मेरा 625 फ़ोटोज़ दिख रहा होगा और आप इन सभी फ़ोटोज़ को रिकवर कर सकते हैं, अपने गैलरी में ला सकते हैं। ये फ़ोटो आपको गैलरी में अभी देखने को नहीं मिलेगा, तो यहाँ से भी आप अपने फ़ोटोज़ को चेक कर सकते हैं। क्या पता आपका फ़ोटो ये हो। पांचवा जो मेथड बताने वाला हूँ डिलीट फ़ोटो को रिकवर करने का, वो है आपका एक ऐप के मदद से। और इस ऐप का डाउनलोड लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो इसी ऐप को डाउनलोड कीजिएगा, नहीं तो इस तरीके के आपको प्ले स्टोर पे बहुत सारे ऐप देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको रिकवरी के ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं आप सभी को बता दूं कि जितने भी काम आप सभी अपने फ़ोन के अंदर करते हो उन सभी का आपको एक कैच डाटा बनता है। तो अगर आप अपने फ़ोटोज़ को गलती से डिलीट कर दिए हो अपने फ़ोन के अंदर से, तो आपका वो फ़ोटो कैच डाटा में जाकर छुप जाता है और उसे रिकवर करने में ये एप्लीकेशन आपको हेल्प करेगा। तो आपको रिकवर फ्रॉम कैच डाटा के ऊपर क्लिक कीजिए और जितने भी आपके फ़ोन के अंदर फ़ोटोज होंगे और जितने भी कैच डाटा के अंदर फ़ोटोज होंगे सबको आपको यहाँ पे लाकर ये दिखा देगा। और अब आपको ये चीज़ फाइंड करना है कि कौन सा फ़ोटो आपका डिलीट हो चुका था।
तो जो भी आपको लगता है कि हाँ ये मेरा फ़ोटो डिलीट हो चुका था, तो अब आप उसे सेलेक्ट करके रिकवर कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं कुछ फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एक सेव का ऑप्शन दिख रहा है, उस सेव के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप अपने फ़ोटोज़ को रिकवर कर लीजिए। तो देखा गाइज कितनी आसानी से हमने अपने फ़ोटोज़ को रिकवर कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे जो मैं आपको एक एडवांस मेथड बताने वाला हूँ, वो अगर आप ऑन कर लेते हैं तो आपको बहुत हेल्प होगी। जैसा कि अगर आप अपने फ़ोन के अंदर Google Photos App को ओपन करोगे और यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा बैकअप your photos. इस ऑप्शन को अगर आप ऑन कर देते हैं तो जितने भी आपके फ़ोन के अंदर फ़ोटोज़ और वीडियोज़ होंगे तो वो सब आपके ईमेल आईडी के ऊपर अपलोड हो जाएगा। और अगर आपका फ़ोन खो जाता है, आपका ईमेल आईडी से आप अपने फ़ोटोज़ को वापस ला सकते हैं। तो ऑन करने के लिए बस आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप क्वालिटी को सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे मैं हाई क्वालिटी रख लिया और डेली आप कितने एमबी अपलोड करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे 10 एमबी को सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद इसे कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे आपका ये जो फ़ोटो होगा वो अपलोड होना शुरू हो जाएगा। और अगर आप इसे अपलोड होने देते हैं जितने भी आपके फ़ोटोज होंगे, तो अब आप कभी भी इस ईमेल आईडी को कहीं पे भी लॉगिन करके वापस ला सकते हैं अपने फ़ोटोज़ को।
तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो वीडियो को एक लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आगे जो आप क्वेश्चन पूछोगे उसका आंसर कौन देगा, मैं दूंगा। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को ऑन करके ऑल पे सेट कर लीजिएगा, नहीं तो आगे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगा।